जय हिंद साथियों, a very good evening to all of you. Welcome to Discovery Defence Classes YouTube platform. कहते हैं होनहार वीरवान के हो चिकने पात। आज हम वही आपको मिलवाने जा रहे हैं। हमारा एक बच्चा अंकित यदुवंशी, जो कि अभी इंटर नहीं पास कर पाया, अभी अपीयरिंग में है, लेकिन NDA क्वालिफाई कर लिया है। जी हाँ, written to NDA written exam to 2021 को अभी दो दिन पहले रिजल्ट आया है, तो अंकित ने उसको सफलतापूर्वक पास कर लिया है। अभी एग्ज़ाम भी हैं इनके लगे हुए हैं, एसएसबी की भी तैयारी करनी है, दोनों चीज़ें कर रही हैं। तो पहले तो उनको ढेर सारी शुभकामनाएं। अंकित।
जय हिंद all the viewers of the Defence Aspirant, myself Ankit Yadav from Raebareli.
तो अंकित जो रायबरेली के रहने वाले हैं, ये आपको अब बताएंगे कि इन्होंने अपनी इस सफलता के पीछे क्या रणनीति लगाई, वो what was the strategy behind this successful attempt.
मैंने कोई स्पेशल स्ट्रेटजी नहीं बनाई थी, लेकिन जो Discovery Defence Classes के सारे टीचर्स थे उन वो हमेशा हमें मोटिवेट करते रहते थे कि कैसे प्लान करना है आपको बोर्ड के साथ साथ NDA का। उसी के तहत हमने अपनी तैयारी जारी रखी और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि जो बी बीपी सर थे उन्होंने मुझे बहुत सारी टिप्स और ट्रिक्स बताई थी।
उनका एक रामबाण भी है।
जो वो कहते थे कि हमारी जो टिप्स एंड ट्रिक्स है रामबाण, अगर इसको जो बच्चा कर लेगा उसका उसकी नैया ज़रूर पार होगी।
और सेकंड पेपर गैट में क्या हुआ?
गैट में मेरा जो जीएस पोर्शन था वो थोड़ा वीक था, लेकिन मैं साइंस का स्टूडेंट हूँ तो साइंस काफ़ी अच्छा था। जीएटी में भी जो जीएटी में इंग्लिश थी उसमें भी ज़्यादा अच्छा नहीं कर पाया, बीस या बाईस क्वेश्चन मैंने किए थे।
डीडी सर ने आपको कितना मदद किया?
डीडी सर ने मदद तो किया था, लेकिन मैं मेरी कुछ लापरवाही थी जो मैं वोकैब पे ध्यान नहीं दे पाया, जिसके कारण मेरा कुछ इंग्लिश थोड़ा वीक था, लेकिन जो ग्रामर सर ने पढ़ाई थी उससे काफ़ी अच्छा हुआ, जिसकी वजह से मैं बाईस क्वेश्चन कर पाया।
बच्चे बताते हैं कि डीडी सर जो वोकैब बता देते हैं उसी से क्वेश्चन फंस जाता है, क्या ये बात सही है?
सही है, मैंने बताया तो सर कि मैं उसको पढ़ा नहीं था, इसलिए मेरा नहीं हो पाया।
चलिए ठीक है, आपने मतलब उतने अच्छे से नहीं किया। हर बच्चे को ही लगता है कि मैंने उतनी तैयारी अपनी अच्छी नहीं कर पाया, बेस्ट नहीं दे पाया है। जो टॉप करता है उसको भी नहीं यकीन होता है कि मैं टॉप कर गया, क्योंकि उसको भी लगता है कि तैयारी अधूरी है। तो अंकित, आपका एक्सपेक्टेड कट ऑफ जैसे ये बता रहे हैं 400 प्लस होगा, तो वो तो एक तरह से सेफ ही है। अब एसएसबी की तैयारी में अंकित लग चुका है। और इसी के साथ हम कुछ आपको पर्सनल चीज़ें पूछना चाहेंगे अब कि आपके परिवार में जब पता चला कि अंकित ने NDA निकाल लिया तो एक खुशी की लहर दौड़ गई होगी। माँ बाप का सपना पूरा होने जा रहा है, कुछ हद तक आधे से ज़्यादा उनका सपना पूरा भी हो चुका है, एक उम्मीदें बढ़ गईं। कैस क्या रहा माहौल, कुछ बताना चाहेंगे?
माहौल सबसे ज़्यादा मेरे पापा जी खुश हुए।
एक बात यह है कि जब बच्चा बाहर निकलता है तो जो रिलेटिव होते हैं, वो पाप, पेरेंट्स को डिमोटिवेट करते हैं कि आपने बाहर कैसे भेज दिया। लेकिन जिस दिन मेरा रिज़ल्ट आया तो मेरे बहुत सारे रिलेटिव ने मुझे फ़ोन करके बधाइयाँ दी। जब मुसीबत के समय में कोई ऐसा नहीं करता। सफलता नहीं।
बात तो सत्य है साथियों कि परिवार ही साथ देता है, कोई मित्र होते हैं वही साथ देते हैं, बाकी तो सब टांग खींचने वाले ही रहते हैं। अब जैसे हम लोग पढ़ाई में देखते हैं कि जो एंडोजेनिक फोर्सेस हैं, एक्सोजेनिक फोर्सेस हैं, वैसे उसमें एक तरह से लेवलिंग होती है अर्थ की, लेकिन एंडोजेनिक फोर्सेस उनका सपना अधूरा छोड़ देते हैं, उसको पट्टीदारी की भावना में पूरा नहीं होने देते। तो उसी प्रकार से आप अगर कोई अपना मकसद लेके आगे बढ़ रहे हैं तो आपको उसमें इस तरह के लोगों की बातों को नज़रअंदाज करना पड़ेगा। आपको अपने लक्ष्य को जैसे घोड़े के दोनों तरफ लगा दिया जाता है, उसी प्रकार से अपने दोनों तरफ लगाते हुए केवल लक्ष्य को साधिए, लक्ष्य में आगे बढ़िए, तभी सफलता जल्दी मिलेगी। तो अंकित, हम आपसे एक छोटा सा ये सवाल पूछना चाहेंगे कि मैथ का जो कटाफ होता है वो पार करना बड़ी मुश्किल बात हो जाती है, तो वो क्या ऐसा कुछ बेटर टेक्निक आप बताना चाहेंगे कि मैथ का कटाफ आसानी से पार हो जाए, ताकि ताकि आगे का पेपर भी हमारा चेक हो?
मैथ में जो कि इस बार का कट ऑफ़ था वो थर्टी क्वेश्चन था, ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो मैंने जो बीपी सर पढ़ाए थे नोट्स और जो हर एक चैप्टर के बाद चैप्टर के बाद वो बुकलेट देते थे, उसमें कम से कम दो सौ से दो सौ से ढाई सौ क्वेश्चन रहते थे। उन्हीं को मैं प्रैक्टिस करके गया और मैंने मैथ में सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन अटैम्प्ट किए थे, जिसमें से मेरे ट्वेल्व क्वेश्चन गलत हुए थे, सिक्सटी फोर करेक्ट थे। तो मैं इसके बाद मेरा जो निगेटिव मार्किंग को कट करके सिक्सटी क्वेश्चन एग्जैक्ट सही हुए, तो वन फिफ्टी मेरा मैथ में स्कोर है।
बहुत बढ़िया स्कोर था, आपका प्रदर्शन भी अच्छा था, आपका गलत कम हुआ। लेकिन अंकित, इंग्लिश में जैसा कि आपने बताया कि थोड़ा सा मतलब वोकैब में कमजोरी थी, तो आप इंग्लिश मीडियम से हैं कि हिंदी मीडियम से हैं?
इंग्लिश मीडियम से सर।
अच्छा, इंग्लिश मीडियम से होने के नाते आपने बाकी चीज़ें कवर कर लिया। ग्रामर कैसे आपने कवर किया? अभी अभी हमारी एक छात्रा भी सफल हुई है, त्रिशा, उसने बताया, उससे बात हो रही थी तो उसने ये बताया था कि इंग्लिश मीडियम के बच्चे ग्रामर में वीक होते हैं।
नहीं सर, बीपी वो डीडी शर्मा सर जो थे वो हर एक रूल बताते थे कैसे पी क्यू आर एस को सॉल्व करना है, कैसे कि स्पॉटिंग एरर को सॉल्व करना है, उसी के हिसाब से मैंने किया और सही हुआ।
अच्छा, तो आप अगर तैयारी करेंगे तो ग्रामर में वीक नहीं रह जाएंगे, ग्रामर भी आपकी अच्छी हो जाएगी। तो एसएसबी की तैयारी आप शुरू कर चुके हैं?
यस सर, मैं जब रिजल्ट आया तब उसके बाद मैं अपने घर गया था, घर से मैं कल वापस आया तब से मैं क्लास चालू कर रहा हूँ।
तो Discovery Defence Classes में एसएसबी एसएसबी की तैयारी में आपको कैसा अनुभव हो रहा है कि आपको मतलब थोड़ा सा कुछ नई चीज़ें जानने को मिल रही हैं? अब आपको आपको मतलब अपना अनुभव शेयर करिए दर्शकों के साथ।
एसएसबी की क्लास जब से मैं शुरू किया हूँ, अब कभी तो हमको लगता है दो मंथ का तो टाइम मिलेगा ही। और जो सर करवा रहे हैं एसएसबी की तैयारी, चाहे वो रीजनिंग वाले सर हों, पीपीडीटी जो करवा रहे हैं सर, अगर दो महीने में इनके साथ लग गया तो मुझे कॉन्फिडेंट है कि मैं एसएसबी भी क्लियर कर ले जाऊँगा।
चलिए ठीक है, अभी तो स्टार्टिंग हुआ है, अभी स्क्रीनिंग की तैयारी हो रही है। अब आने वाले समय में आपका साइको टेस्ट होगा, जीटीओ होगा, इंटरव्यू होगा, जीटीओ ग्राउंड पे जाएंगे, वहाँ भी स्नेक रेस, हर्डल रेस, ये सब आनंद लेंगे। आप थोड़ा खेलकूद से संबंध रखते हैं, खेलना पसंद करते हैं?
जी, मैं पहले खेलता था, मैं अंडर फोर्टीन डिस्ट्रिक्ट लेवल पे डिस्ट्रिक्ट कैप टीम का कैप्टन भी रह चुका हूँ क्रिकेट में।
किस गेम में? बहुत बढ़िया, तब तो जीटीओ ग्राउंड में भी इनको मज़ा आने वाला है। तो साथियों, Discovery Defence Classes में यहाँ पर रिटर्न की न केवल सबसे बेहतरीन तैयारी कराई जाती है, बल्कि एसएसबी की भी पूरी तैयारी यहाँ पे है, पूरी व्यवस्था है, अपना जीटीओ ग्राउंड है। हमारा एक अनोखा एक प्रयास है एक टेस्ट सीरीज का। हर एग्ज़ाम के पहले हम कोर्स ख़त्म करके टेस्ट सीरीज स्टार्ट करते हैं, जो ओपन होती है, ओपन टू एवरी कैंडिडेट। कोई भी बच्चा कहीं का भी हो आएगा, बैठता है, एग्ज़ाम देता है, उसका प्रॉपर डिस्कशन होता है, सबका एक रिजल्ट बनता है। उस रिजल्ट के माध्यम से, इस कंपटीशन के माध्यम से आप ये जान पाते हैं कि आप इस शहर में, Prayagraj में आप किस लेवल पे हैं। Prayagraj ही छोड़िए, अगल बगल के पूरे क्षेत्र से, पूरे यूपी के बच्चे हमारे यहाँ आ जाते हैं। तो इसमें आप पहले इनके बीच में टॉप करिए, एक रैंक लगाइए, तभी तो आप इंडिया लेवल पे कुछ रैंक लगाने की सोच सकते हैं। तो इस माध्यम से हम आप लोगों को गाइड करते रहते हैं, आगे तैयारी कराते रहते हैं। तो साथियों, अंकित से मैं लास्ट में ये पूछना चाहूँगा कि जो कुछ बच्चे हैं जो तैयारी कर रहे हैं, जिनका नहीं निकल पाया किसी कारण से, उनके लिए कुछ ये अपने लेवल पे टिप्स देना चाहे, क्योंकि भाई ये सफल कैंडिडेट है, वो भी अपने आप में एक अप्रतिम इसका सफलता है कि अभी इंटर भी नहीं पास हुआ और रिटर्न पास हो गया, NDA pass हो गया। तो ये इन्हीं के मुँह से सुनिए कि क्या ये बताना चाहते हैं।
मेरा सबसे पहले ये है कि आप लोग एन जो बुक्स हैं उनको थ्रोली पढ़िए, और अगर जिस भी कोचिंग में जाते हैं, बहुत सारी कोचिंग्स हैं एडवर्टाइज करके बच्चों को लुभाती हैं, ऐसी कोचिंगों में ना जाकर ऐसी जगह जाइए जहाँ पे आपको सही दिशा मिले। और अगर सारे क्वेश्चन को अगर सही से पढ़ाई करेंगे आप, जैसे डिस्कवरी डिफेंस एकेडमी में यहाँ पे सारे सब्जेक्ट का बुकलेट दिया जाता है, हर एक चैप्टर वाइज टेस्ट भी होता है, उसके बाद उसके बाद यूनिट टेस्ट, मॉक टेस्ट होते हैं। अगर ऐसे तैयारी करते रहेंगे तो ज़रूर सफलता मिलेगी।
तो जैसा कहा जाता है, प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। तो अब मैन वुमेन दोनों हो गया है। NDA में महिला भी एंट्री हो गई, हमारी संस्था से लड़कियां भी सेलेक्ट हुई हैं जो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रही हैं। ईश्वर चाहेगा तो वो पूरी तरह से सेलेक्ट होने वाली हैं। तो बच्चों, आप लोग एक ग्रुप में जिस तरह से लग के तैयारी करते हैं, टीचर के साथ एक गुरुकुल वाला माहौल है यहाँ पे, बच्चे हमेशा लगे रहते हैं, जिसको जब जो पूछना होता है पूछता है, हम हमेशा साथ देते हैं, उनका पूरा बताते रहते हैं। इस सब माध्यम से देश सेवा का भी हम एक प्रयास कर रहे हैं कि अपने इन्हीं बच्चों के माध्यम से हम देश में कुछ उनके वीर सपूत सैनिक भेजें। तो लास्टली आपसे आपको ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारी बधाई। हम
मैं थैंक यू सर, और मैं special thanks to my parents and all the teachers of Discovery Defence Classes and all my friends.
Thank you बच्चों। लेकिन अभी एक आपको और बात बताना चाहता हूँ कि NDA का एग्ज़ाम फिर आ गया है, NDA का नोटिफिकेशन आ चुका है, फॉर्म फिलअप होना कल से शुरू हो चुका है, सीडीएस का भी फॉर्म आ गया है साथियों। तो जो बच्चे इस बार नहीं सेलेक्ट हो पाए हैं, निराश मत होना, नर होना निराश हो, ठीक। अप्रैल में एग्ज़ाम होना है, आप लग जाइए, बिल्कुल डट जाइए, ज़रूर होगा इस बार। और आप आ सकते हैं तो ठीक है, नहीं आ सकते हैं कोई बात नहीं, यूट्यूब चैनल के माध्यम से हम आपको हमेशा गाइड करते रहेंगे, आपको सही जानकारियाँ देते रहेंगे, ठीक। पैसा बाधा नहीं बनेगा, आप आगे बढ़िए, हम आपके साथ हैं। जय हिंद साथियों, जय हिंद।